Hello my dear learners, welcome to vipshu academy. आज जो आप लोगों की worksheet आई है, worksheet नंबर 67 है, मैथ्स की class 9 की है और ये है 14 दिसंबर 2020 के लिए। चैप्टर है पॉलिनोमियल, इसका रिवाइज हम करने वाले हैं। worksheet नंबर 7, 8 और 9 उसकी रिवीजन worksheet है ये। तो चलिए पहले रिवीजन worksheet स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा बेसिक चीज़ें बता देती हूँ। पॉलिनोमियल होता क्या है? पॉलिनोमियल बेटा एक एक्सप्रेशन होता है जो कि कॉफिशिएंट्स और वेरिएबल से मिलकर बनता है और इसमें प्लस माइनस और मल्टीप्लिकेशन के साइन यूज़ होते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, three x square plus two x, ठीक है, ये एक पॉलिनोमियल है और इसमें ये देखो, अगर मैं इसके आगे माइनस वन भी लिख दूँ तो इसमें प्लस माइनस और इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई का साइन यूज़ हुआ है, ठीक है। ये जो चीज़ है, ये जो नंबर्स आते हैं इनको हम कहते हैं कॉफिशिएंट्स और इधर वालों को कहते हैं हम वेरिएबल्स, और जो इसके ऊपर डिग्री है इसे हम कहते हैं एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट या फिर पावर या फिर डिग्री, ठीक है। क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं टर्म्स की। इसमें कितने टर्म्स है? 1 2 3 टर्म्स है, ठीक है। तो पॉलिनोमियल जो होता है वन टर्म वाला होता है जिसे हम कहते हैं मोनोमियल। एक पॉलिनोमियल होता है जिसमें एग्जैक्टली टू टर्म्स होते हैं, यानी कि दो ही टर्म्स होते हैं, उसे हम कहते हैं बाइनोमियल। और ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें तीन टर्म्स होते हैं, जैसे कि ये वाला जो है ये आपका ट्राइनोमियल है। ये क्या है? ट्राइनोमियल, जिसमें तीन टर्म्स होते हैं, ऐसे पॉलिनोमियल को हम कहते हैं ट्राइनोमियल। चलो आई होप कि आप लोगों को ये जो है बेसिक कंसेप्ट तो समझ आ गया होगा। जो ये कॉफिशिएंट्स होते हैं ये आपके अंडर रूट में हो सकते हैं, ठीक है। कॉफिशिएंट्स अंडर रूट में हो सकते हैं, लेकिन इस जो डिग्रीज होती है वो अंडर रूट में नहीं हो सकती, फ्रैक्शन में नहीं हो सकती और नॉन नेगेटिव इंटीजर नहीं हो सकता, यानी कि माइनस में नहीं हो सकती, ठीक है। ये आई होप कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो चलिए अपने worksheet की तरफ चलते हैं। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा, इसमें पूछा गया which of the following is और आर पॉलिनोमियल। इसमें से कौन सा पॉलिनोमियल है? ये देखो बेटा, जो अभी हमने कंडीशंस करी हैं उसके अकॉर्डिंग ए और बी इसके पॉलिनोमियल है, क्योंकि अगर मैं 8 देखूं तो कुछ बच्चे सोचेंगे कि बी वाले में जो 8 है वो तो इसको ये नेचुरल नंबर है, ये पॉलिनोमियल कैसे हुआ। ये देखो 8 को बेटा हम एक्स की पावर 0 भी तो लिख सकते हैं, बन गया ना ये एक्सप्रेशन एक, ठीक है, ये मोनोमियल बन गया, तो इसीलिए ये एक तरह का पॉलिनोमियल भी कह सकते हैं इसे, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 2, ये है the terms of the polynomial. इसमें कितने टर्म्स है? इसमें बेटा एक्स क्यूब है, comma minus four x square है, कॉमा माइनस थ्री एक्स है और कॉमा टू, यानी कि चार टर्म्स है। इसका आंसर होगा सी, ठीक है। उसके बाद है जो ये है आपका थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन है आपका कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। इसमें एक्स, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट बताना है। तो अगर मैं इसको खोलूंगी ब्रैकेट को तो ये इस तरह से खुलेगा, ठीक है, ऐसे खुलेगा, और इसको मैं और ज़्यादा खोलूँ तो ये एक्स क्यूब हो जाएगा, ये माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये माइनस एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका 2। तो अब ये बताओ टू एक्स स्क्वायर कॉफिशिएंट कितना है, माइनस टू, तो इसमें ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका आंसर है। The degree of the polynomial, इसमें डिग्री बताओ, अंडर रूट फाइव में डिग्री कितनी है, यानी कि एक्स की पावर कितनी है। अब इसके आगे कुछ नहीं लिखा अंडर रूट फाइव के आगे, इसका मतलब कि एक्स की पावर जीरो है, तो कितनी डिग्री हुई इसकी, जीरो, तो इसमें बी का आंसर हो जाएगा। उसके बाद फिफ्थ में है the zero of the polynomial x square minus two x two x is या आर। अब ये बताओ इसमें ज़ीरोस कितने होंगे। आप लोगों को ज़ीरोस निकालना सिखाया था ना, जैसे कि यहाँ पर है x square minus two x, ये गिवन है। ज़ीरोस निकालने के लिए हमें इसको equal to put equal to zero put करना होता है, यही था ना। तो उसके बाद क्या करना होता है, एक्स कॉमन निकाल दिया और उसके बाद हो गया x minus two equal to zero, तो एक्स की एक तो वैल्यू आई टू ज़ीरो और एक की वैल्यू आई टू, ठीक है, तो कितनी आई टू और ज़ीरो, ये वाला डी इसका आंसर है, ठीक है। इतना समझ आ गया होगा तो आगे चलते हैं बेटा, ये सब आप लोग उतार लीजिए, फिर आगे सिक्स क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखो बेटा सिक्स क्वेश्चन में आप लोगों को कहा है, सिक्स क्वेश्चन में कहा है राइट ट्रू और false, every polynomial is also an equation. Her polynomial एक इक्वेशन होती है, बिल्कुल नहीं बेटा, क्योंकि उसके इक्वल टू का साइन नहीं होता पॉलिनोमियल में, ठीक है, तो ये आपका है फॉल्स, ठीक है। उसके बाद सेकंड है एवरी पॉलिनोमियल इज बाइनोमियल, हर पॉलिनोमियल बाइनोमियल होता है, बिल्कुल ये ज़रूरी नहीं है बेटा, वो मोनोमियल भी हो सकता है, बाइनोमियल भी हो सकता है, ट्राइनोमियल भी हो सकता है, तो ये भी फॉल्स है, ठीक है। उसके बाद है third, a binomial may have degree five, binomial की डिग्री फाइव हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है बेटा, जैसे कि देखो एक्स फाइव प्लस फोर, इतनी भी तो ये पॉलिनोमियल इतना भी तो लिखा जा सकता है, तो इसकी डिग्री फाइव हो गई ना, तो इसमें आ गया थर्ड में आएगा ट्रू, ठीक है। उसके बाद है fourth, degree of zero of polynomial is not defined, ये बिल्कुल ये ट्रू है बेटा, ठीक है, ये ट्रू है। Zero of a polynomial is always zero, किसी भी पॉलिनोमियल का ज़ीरो जो है ज़ीरो ही होता है, ये बिल्कुल फॉल्स है, ये फॉल्स है बच्चे, क्योंकि देखो डिग्री अभी हमने निकाल ज़ीरो हमने निकाले थे ना, ज़ीरो तो कई तरह के हो सकते हैं, ज़ीरो जो होता है किसी पॉलिनोमियल का ज़ीरो नहीं होता, और भी कोई कोई नंबर हो सकता है, होल नंबर भी हो सकता है, नेगेटिव इंटीजर भी हो सकता है, नेचुरल नंबर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ज़ीरो के अलावा, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट में आपका फॉल्स है, फिर सेकंड में फॉल्स है, थर्ड में ट्रू है, उसके बाद फोर्थ फिर ट्रू है, उसके बाद फिफ्थ जो है फॉल्स है, ठीक है। इतना आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो सेवन क्वेश्चन देखते हैं, find the zeros of the polynomial, first second third और फोर्थ में इनका ज़ीरोज़ निकालना है। तो चलिए ज़ीरोज़ निकाल लेते हैं। ये देखिए uh, ये वाला आप लोगों का ये फॉल्स है, ये फॉल्स है, ये ट्रू है, ये ट्रू है, ठीक है, ये फॉल्स है, ठीक है। उसके बाद ये वाला है टू एक्स प्लस फाइव का ज़ीरो बताओ फर्स्ट का, क्या निकलेगा बच्चे? इसका हम क्या करते हैं, two x plus five equal to zero put करते हैं ज़ीरो निकालने के लिए, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन अपॉन टू, ठीक है। फर्स्ट में ये आ जाएगा, उसके बाद सेकंड देखो कैसे होगा, x square minus one equal to zero, तो x की x square equal to one और फिर उसके बाद x की power equal to plus minus one, ठीक है। उसके बाद में थर्ड, x की वैल्यू कितनी आएगी, x equal to plus minus one. उसके बाद थर्ड देखते हैं कैसे होगा। देखो थर्ड में कैसे निकालेंगे, सेवन्थ का थर्ड है ये, five x minus four equal to zero, तो x इक्वल टू कितनी हो जाएगी, फोर अपॉन फाइव, ठीक है। उसके बाद इसका फोर्थ है p x equal to three x है, तो three x equal to zero put करेंगे और x इक्वल टू ज़ीरो, ये इसके ज़ीरोज़ आ गए। इस पॉलिनोमियल के ये सारे ज़ीरोज़ हैं जो अभी निकाले हैं, ठीक है। अब एट्थ क्वेश्चन चलो कर लेते हैं। चलो बेटा एट्थ क्वेश्चन अब हम कर लेते हैं। ये तो देखो बेटा, ये आप लोगों को जो है एट्थ क्वेश्चन दिया हुआ है, five x minus four x square plus three, ये इक्वेशन, ये पॉलिनोमियल दी हुई है और आपको वैल्यूज़ निकालनी है जब x इक्वल टू ज़ीरो होगा, ठीक है। X इक्वल टू ज़ीरो होगा, x इक्वल टू वन होगा, x equal to minus one होगा और x इक्वल टू टू होगा। तो इन सब की हमें वैल्यूज़ निकालनी है। तो चलिए इनकी वैल्यूज़ निकाल लेते हैं। फर्स्ट जो है आप लोगों का इक्वेशन दिया हुआ है, जो इक्वेशन दी हुई है वो आपको दे रखी है, आ, ये देखो इक्वेशन लिख लेते हैं पहले, five x minus four x square plus three, ये दे रखी है। फर्स्ट हम करने वाले हैं, फर्स्ट की वैल्यू है at x equal to zero, ठीक है, x इक्वल टू ज़ीरो पे हमें निकालनी है वैल्यू। तो हम क्या करेंगे, ये देखो इक्वल टू फाइव ब्रैकेट में x, जहाँ जहाँ पर x है हमें वहाँ वहाँ ज़ीरो पुट करना है, ठीक है, ज़ीरो, फिर उसके बाद है माइनस फोर, फिर उसके बाद ज़ीरो, ठीक है, और फिर स्क्वायर, उसके बाद प्लस, फिर थ्री, ठीक है। उसके बाद फिर इक्वल टू, जब हम जब हम जब हम फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो से, फाइव की मल्टीप्लाई ज़ीरो से करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है बेटा ज़ीरो ही आएगा, और फोर की भी मल्टीप्लाई ज़ीरो से करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा, उसके बाद थ्री ऐसे ही उतर जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आ जाएगा इक्वल टू ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो और प्लस थ्री थ्री, तो इसका आंसर आपका आ गया थ्री, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है आपका, देखो सेकंड में है आ, आपको अब की बार रखना है x equal to one, x equal to one पे वैल्यू निकालनी है। तो अब फिर से देखो वैसे ही करेंगे हम, तो इक्वेशन जो दी हुई है आपको दी हुई है फाइव X minus four x square square plus three, ठीक है, ये दे रखी है। और उसके बाद में आपको वैल्यू पुट करनी है यहाँ पर फाइव ब्रैकेट में वन, अब x की जगह वन, ठीक है, माइनस फोर, फिर x की जगह वन, फिर bracket close square plus three. अब देखो फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे अगर हम तो फाइव वन सा फाइव ही आएगा, ठीक है, माइनस फोर की मल्टीप्लाई वन से, क्योंकि वन का स्क्वायर है तो वन का स्क्वायर वन ही आएगा और फिर फोर वन सा फोर ही आएगा, फिर प्लस थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब फिर इक्वल टू फाइव में से फाइव में से वन क्या कितना होगा बेटा, वन और वन प्लस थ्री फोर, ठीक है, ये इसका आंसर आ गया। उसके बाद में जो थर्ड है आप लोगों को थर्ड दिया हुआ है x की वैल्यू माइनस वन, अब की बार हमें रखनी है x की वैल्यू माइनस वन, ठीक है, ये रखकर हमें करना है। तो इक्वेशन पहले लिख लेते हैं, इक्वेशन की क्या दी हुई है, इक्वेशन हमें दी हुई है five x minus four x square plus three, ठीक है, हमें इक्वेशन दे रखी है five x minus four x square plus three. अब इसके ऊपर रखते हैं वैल्यू सारी, five bracket close bracket bracket start minus one, then bracket close minus four bracket start minus one bracket close और ये पावर टू, ठीक है, या स्क्वायर, ठीक है, और प्लस थ्री। अब उसके बाद देखो बेटा यहाँ पर जब हम फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो माइनस फाइव आएगा, और यहाँ पर देखो अंदर कित, कितने माइनस है, अगर काउंटिंग करोगे आप तो माइनस थ्री हो गई ना, minus one into minus one, one हो गया पॉजिटिव में, और फिर बाहर है, बाहर जो है आपका यहाँ पर क्या है माइनस, तो कितना आएगा माइनस फोर, ठीक है, फिर प्लस थ्री, ठीक है। तो उसके बाद फिर आप लोगों का आएगा यहाँ पर माइनस फाइव माइनस फोर कितना हुआ माइनस नाइन, ठीक है, माइनस नाइन प्लस थ्री, फिर उसके बाद में equal to equal to minus nine plus three कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, माइनस सिक्स इसका आंसर आ गया। अब उसके बाद में फोर्थ है, फोर्थ की वैल्यू आपको निकालनी है x इक्वल टू किस पे, x इक्वल टू टू पर, ठीक है, x इक्वल टू टू पर निकालनी है अब की बार, x इक्वल टू टू। और इक्वेशन क्या है हमारी, इक्वेशन है five x minus four x square और प्लस थ्री। अब निकालें, इसकी वैल्यू निकालते हैं। फाइव ऐसे ब्रैकेट स्टार्ट और अब की बार टू रखनी है, ब्रैकेट क्लोज, देन माइनस फिर four bracket start two bracket close और ये इसकी टू की पावर, देन प्लस थ्री, ठीक है। और उसके बाद हम करेंगे फाइव टू ज़ा टेन और माइनस, देखो यहाँ पे टू की पावर कितनी है, टू, यानी कि टू टू ज़ा फोर और एक बाहर फोर है तो कितना हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर और फोर फोर ज़ा sixteen, minus sixteen then plus three, ठीक है। अब फिर उसके बाद equal to ten minus sixteen कितना होगा बेटा, माइनस सिक्स, ठीक है, माइनस सिक्स और फिर प्लस थ्री, फिर उसके बाद इक्वल टू और उसके बाद में फिर इक्वल टू नीचे माइनस सिक्स में से थ्री गया तो माइनस थ्री इसका आंसर, ठीक है बेटा। तो ये था आप लोगों का सॉल्यूशन। आई होप कि आप लोगों को ये सॉल्यूशन अच्छे से समझ आ गया होगा। तो देखिए मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। ये देखो एट्थ क्वेश्चन जो था ये है और इसका फर्स्ट का जो सॉल्यूशन है ये है। सेकंड का सॉल्यूशन आप लोगों को ऐसे करना है कॉपी में, फिर थर्ड का सॉल्यूशन ये है और फोर्थ का ये है। तो आई होप कि आप लोगों को ये worksheet अच्छे से समझ आ गई होगी। So till next week in next week worksheet, good bye from here, take care, stay home and stay safe. And if you like the video please like, share, comment and subscribe also my channel for many more such videos. Thank you so much.